हाँ जी नमस्कार, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited, आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, अगर आप एक नए business की तलाश में हैं तो किसी भी business का चयन करने से पहले आपको ये ज़रूर देखना होगा कि वो business Red Ocean Strategy में है या Blue Ocean Strategy में है, क्योंकि इसी बात पर निर्भर करेगा कि वो business आपको कितने लंबे समय तक प्रॉफिट देगा या कितने लंबे समय तक आपको कंपटीशन में फंसाए रखेगा। तो आइए आज हम बात करते हैं red ocean strategy and blue ocean strategy के बारे में। इस बात को ना मैं एक एग्जाम्पल के रूप में आपको बताता हूं। आप सोच ही रहे थे कि यार नया business क्या करूं। आप जब नए business के बारे में सोचते हैं ना, आपका ध्यान जो होता है वो चारों तरफ घूमता रहता है। आप ऐसी मार्केट में जा रहे थे, आपने देखा अरे मार्केट में इतना सुंदर सैलून खुला हुआ है। आपने थोड़ी दूर गए, दूसरा सैलून देखा, तीसरी जगह देखा, चौथी जगह देखा, पांचवी जगह देखा, बहुत सारे सैलून्स को आपने देखा। तो आपको ये समझ में आया यार सैलून का business तो बहुत बढ़िया business है, भीड़ भी बहुत ज़्यादा है, प्रॉफिट भी अच्छा कमा रहे हैं और लगातार खुलते जा रहे हैं, तो business बढ़िया ही होगा। और आपने निर्णय कर लिया कि भाई अब मुझे business जो करना है ना, एक सैलून का business करना है। और आपने अपनी मार्केट में पास में ही एक बढ़िया सी शॉप देखी, जस्टिफाइड आपको रेंट लगा और आपने पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट उस business में लगा दिया। जब business आपने अच्छे से कर लिया ना, तब आपको ये समझ में आया यार ये business तो Red Ocean Strategy का business है, यहाँ तो मुझसे एक बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई। क्यों? Red Ocean Strategy कैसे है, इस बात को हम समझ लेते हैं। सबसे पहली चीज, Red Ocean Strategy में एक ही तरह के business में बहुत सारी कंपनीज होती हैं और आपने भी यही देख के तो business शुरू किया था कि ऑलरेडी यहाँ पर सैलून है तो यहीं पर सैलून शुरू करना चाहिए। दूसरी बात, लिमिटेड कस्टमर होते हैं, क्योंकि जो टेरिटरी है ना वो तो एक निश्चित है। मान लीजिए आपने कहीं रेजिडेंशियल सोसाइटी में किया है, रेजिडेंशियल एरिया में किया है, तो वहां पर कितने लोग आएंगे? वही लोग तो आएंगे जो उस टेरिटरी के अंदर रहते होंगे, उस माहौल में, उस एरिया के आसपास रहते होंगे। आपको पता है कि वहां पर लिमिटेड कस्टमर है। अब उन लिमिटेड कस्टमर को हमें डिवाइड कर देना उन सभी शॉप्स पर, वो अपने आप ही डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे सभी शॉप्स पर, जिसकी वजह से वो कस्टमर ये देखेगा यार इतने सारे सैलून है, किसका बेस्ट प्राइस है, कौन मुझे सस्ते से सस्ते में अच्छी से अच्छी सर्विस दे सकता है। तो आपको प्राइस कंपटीशन भी फाइट करना पड़ेगा। और जब आप किसी भी इंडस्ट्री में प्राइस कंपटीशन करते हैं ना, तो कहीं ना कहीं इंडस्ट्री में आपका रेशियो ऑफ प्रॉफिट जो है वो घटता चला जाता है, क्योंकि सभी कंपनी का एक ही उद्देश्य होता है, डिस्काउंट दो कस्टमर बुलाओ, डिस्काउंट दो कस्टमर बुलाओ। ऐसे में जो लोग एस्टेब्लिश हैं वो तो अच्छा प्रॉफिट कमा लेते हैं, एक लंबे समय तक डिस्काउंट देते हैं, और जो लोग उस डिस्काउंट की Strategy में हार जाते हैं वो अपना business बंद करके वहां से निकल जाते हैं। दूसरा, लिमिटेड मार्जिन हो जाती है। क्यों? क्योंकि आपका जो प्राइस था या जो प्राइस होना चाहिए था उसमें आपने डिस्काउंट दिया, जिसकी वजह से आपका मार्जिन घट गया। और हाई ऑपरेटिंग कॉस्ट हो जाती है। क्यों? क्योंकि जो उसका खर्चा था ना वो कम नहीं होता। ऐसा नहीं है कि आप डिस्काउंट देंगे तो रेंट कम हो जाएगा, स्टाफ सैलरी कम हो जाएगी, इलेक्ट्रिसिटी बिल कम हो जाएगा और अदर एक्सपेंसेस कम हो जाएंगे, वो तो उतने ही रहेंगे। तो सेम प्रॉफिट मार्जिन पर अब आपको ज़्यादा खर्चा करना पड़ रहा है, इसकी वजह से आपका हाई ऑपरेटिंग कॉस्ट हो जाएगा। और जैसे ही आपका हाई ऑपरेटिंग कॉस्ट होगा, आपका प्रॉफिट मार्जिन घटना शुरू हो जाएगा।
ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी भी business का सिलेक्शन करते समय कि हमें ऐसा business देखना चाहिए जो Red Ocean Strategy के अंतर्गत ना आता हो। तो दूसरी Strategy क्या है? दूसरी Strategy है Blue Ocean Strategy. अब उसी इंडस्ट्री में और बहुत सारे लोगों ने देखा कि यार यहां पर business किया जाना चाहिए और एक कंपनी नई Strategy के साथ में उसी इंडस्ट्री में उसी कंपटीशन में कूद गई, लेकिन उसके पास ऐसे फार्मूले थे जो बाकी लोगों के पास नहीं थे। नंबर वन, नई सर्विसेज को इंट्रोड्यूस करना। एक नई कंपनी आई, उन्होंने सेम सैलून सेटअप किया और नई नई सर्विसेज, नए नए फीचर्स वहां पर ऐड ऑन कर लिए, जैसे वहां पर कटिंग है, शेविंग है, इसके अलावा और मेक ओवर से रिलेटेड जितने हैं, ब्यूटी से रिलेटेड जितने आ, जितने फैसिलिटीज़ होती हैं वो फैसिलिटीज़ अवेलेबल कराना शुरू कर दिया, है ना। और अपने ही स्टोर पर एक ऐसा प्लेस बनाया जहां पर सारे ब्रांड्स अपने आप को एडवर्टाइज कर सकें, जैसे लैक्मे है या और भी इस तरह के ब्रांड्स हैं, आप बहुत सारे एग्जाम्पल देख सकते हैं। सैलून तो मैंने एक एग्जाम्पल के रूप में लिया है। दूसरा, कस्टमर वहां पर जब आता है तो वो एक सर्विस लेने में एक समय लगाता है, और जो नया कस्टमर वहां पर आता है, जो एंटर करता है, उसको लगता है यार अभी तो बिजी चल रहा है सब कुछ, सारी के सारी सीट्स एंगेज्ड हैं, सारे के सारे बार बार भी एंगेज्ड हैं, या जो ब्यूटी सर्विस प्रोवाइड करते हैं वो एंगेज्ड है, तो या तो चला जाता है कहीं और, या फिर वो बैठा बैठा अखबार पढ़ता है या बोर होता रहता है। तो आपने क्या किया, वहाँ पर वेंडिंग मशीन लगा दी। तो वेंडिंग मशीन में उसको कोल्ड ड्रिंक लेनी है, जूस लेना है, चिप्स लेना है, कुछ भी लेना है, तो एक तरह से आपको एक्स्ट्रा सेल मिलने लग गई कि चलो यार वेंडिंग मशीन के बहाने एक सेल जनरेट होने लग गई। आपने वहाँ गेम मशीन्स लगा दी, तो वहाँ पर जो भी क्लाइंट आया है उसको लग रहा है यार चलो जब मेरा नंबर आएगा आएगा, जब तक तो मैं गेम खेल लेता हूँ, तो उससे भी एक एक्स्ट्रा अर्निंग शुरू हो गई। इसके अलावा आपने क्या किया, आपने वहाँ पर कोर्सेज लॉन्च कर दिए। सैलून इंडस्ट्री से रिलेटेड, मेकओवर इंडस्ट्री से रिलेटेड बहुत सारे कोर्सेज आपने कर दिए, जैसे कटिंग से रिलेटेड हो गया, मेकओवर से रिलेटेड हो गया, फेशियल से रिलेटेड हो गया, ब्यूटी से रिलेटेड हो गया। अलग अलग कोर्सेज जब शुरू किए तो बहुत सारे स्टूडेंट्स वहाँ पर आने लगे। जब स्टूडेंट्स वहाँ पर आने लगे तो उन्हीं स्टूडेंट्स में जो एक्सपर्ट स्टूडेंट थे वो इंटर्नशिप के रूप में आपकी कंपनी में काम करने लगे, जिससे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एम्प्लॉय मिल गए। और जैसे ही आपको एम्प्लॉय फ्री ऑफ कॉस्ट मिले तो आप कॉम्पिटिशन में ज़रूर जीत जाएंगे, क्योंकि आपके कॉम्पिटिटर के पास वो सुविधा नहीं है, जिसकी वजह से एक रेवेन्यू जनरेट हुआ ट्रेनिंग का, दूसरा ऑपरेटिंग कॉस्ट जो एम्प्लॉय की थी वो घट गई, जिसकी वजह से आपका जो प्रॉफिट मार्जिन है वो आसानी से बढ़ गया। उसके अलावा आपने क्या किया कि वहां पर एनुअल मेंबरशिप का एक ऑफर दे दिया कि सर आप, मेरे को लगता है आप हर पंद्रह दिन बाद आते हैं, बीस दिन बाद आते हैं, तो हमारे पास एक एनुअल पैकेज है, आप एनुअल पैकेज लो, तो उसमें टोटल डिस्काउंट ये है, टोटल एक्स्ट्रा सर्विसेज ये है, डिस्काउंट भी दे सकते हैं, एक्स्ट्रा सर्विस भी दे सकते हैं। आपने कहा कि अगर आप हमारे एनुअल मेंबर हैं तो यहाँ पर आप हमें हमसे लॉयल्टी बोनस ले सकते हैं कि आपके फैमिली का और कोई पर्सन आता है तो उसके लिए एक्स्ट्रा फीचर है, या आप किसी को रेफर करते हैं तो रेफरल बेनिफिट आप ले सकते हैं। तो ये भी तो कुछ तरीके होते हैं जो बड़े बड़े ब्रांड्स आजकल अपनी इंडस्ट्री में लगाते हैं। इसके अलावा आपने एक कपल स्कीम निकाल दी कि जैसे हस्बैंड वाइफ एक साथ आते हैं तो उनके लिए ये एक्स्ट्रा सर्विसेज मिल जाएंगी, या इतना डिस्काउंट मिल जाएगा, या ये एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा, या ये गिफ्ट मिल जाएगा। आपने वहाँ पर एक शॉपिंग रैक भी बना दिया जहाँ पर ब्यूटी से रिलेटेड मेक ओवर से रिलेटेड बहुत सारे प्रोडक्ट्स, बहुत सारी एक्सेसरीज सेल करना शुरू कर दिया, तो वो भी एक ऑपरेटिंग कॉस्ट के अलावा सेम ऑपरेटिंग कॉस्ट में एक एक्स्ट्रा अर्निंग का एक काम हो गया। कपल के लिए भी आपने बहुत सारी स्कीम्स निकाल दी कि भाई आप अगर हस्बैंड वाइफ दोनों आते हैं। इसके अलावा आपने कॉर्पोरेट से रिलेटेड भी स्कीम्स निकाल दी कि भाई कंपनीज के नंबर ऑफ एम्प्लॉयज एक ही कंपनी के आते हैं, हम उनको पैकेज देते हैं जिसकी वजह से वो एक्स्ट्रा बेनिफिट ले सकते हैं। तो पैकेजेस की वजह से, स्कीम्स की वजह से, वेंडिंग मशीन की वजह से, गेम मशीन की वजह से, एनुअल मेंबरशिप की वजह से या फ्री स्टाफ की वजह से आपको बहुत सारे ऐसे बेनिफिट हुए जिसमें आपका प्रॉफिट बढ़ता चला गया और आप बहुत आसानी से कंपटीशन के उस दौर में उस कंपटीशन से सेपरेट हो गए और आप कहेंगे कि मैंने अपना business blue ocean strategy के अंतर्गत बना के डेवलप कर लिया है। जब आप ये बात समझ जाएंगे ना तो आपको ये बात समझना भी बहुत जरूरी है कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। Number one, red ocean strategy में आपको लिमिटेड कस्टमर मिलते हैं, blue में आपको लार्ज नंबर ऑफ कस्टमर मिलते हैं। मोर कंपटीशन फेस करना पड़ता है आपको Red Ocean Strategy में, जबकि Blue Ocean Strategy में आपका कंपटीशन बहुत कम हो जाता है क्योंकि आपके पास extra features, extra possibilities, extra products, extra services और बहुत सारी डिफरेंट चीजें हैं। लो प्रॉफिट मार्जिन होता है क्योंकि कंपटीशन में डिस्काउंट देना पड़ता है, या हाई प्रॉफिट मार्जिन होता है क्योंकि आप बाकी एक्स्ट्रा सेल भी कर रहे हैं, एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ अर्निंग भी जनरेट कर रहे हैं, एक्स्ट्रा रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं। यहां पर हाई ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है, जबकि Blue Ocean Strategy में आपकी operating cost on on average कम पड़ती है क्योंकि आपके खर्चे घट जाते हैं और रिवेन्यू प्रोपोर्शनेटली बढ़ जाता है और लेस पॉसिबिलिटी टू सर्वाइव होती है Red Ocean Strategy में। अरे जब आपका प्रॉफिट मार्जिन ही कम है, आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट हाई है, तो ये भी हो सकता है कि अगर जरा भी business प्लस माइनस हुआ ना तो आप वहां सर्वाइव करना भी मुश्किल हो जाएगा। बहुत से लोग उस business को सर्वाइव ही नहीं कर पाते हैं जिसकी वजह से आउट ऑफ द मार्केट हो जाते हैं। जबकि अगर आपने Blue Ocean Strategy अपनाई है ना तो यहां पर आप अच्छा मार्जिन कमा रहे हैं और हाई पॉसिबिलिटी ऑफ सर्वाइव नहीं, ग्रोथ होगी यहां पर। ऐसा नहीं कि आप सर्वाइवल के लिए काम कर रहे हैं, यहां तो आपका काम ग्रोथ पर आ जाएगा। आप एक यूनिट से दो यूनिट, दो यूनिट से चार यूनिट, चार से दस, दस से पचास। आप देखिए ना, बहुत सारे ब्रांड्स सैलून इंडस्ट्री में आए, आप ही के लोकल एरिया में आए, लेकिन धीरे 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 करते हुए पूरे इंडिया में उन्होंने बहुत सारे आउटलेट बना दिए। हजारों ऐसे एग्जाम्पल हैं। मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि आपके पास में कौन सा ऐसा ब्रांड है जिसने Blue Ocean Strategy को अपनाकर आप ही के एरिया में, आप ही के एरिया में बाकी सैलून से कंपटीशन को बीट कर दिया और उन्होंने एक सर्वाइवल नहीं एक्सपेंशन का प्लान बना दिया। फ्रेंड्स, ये एग्जाम्पल मैंने लिया था एक सैलून इंडस्ट्री का। आप एग्जाम्पल कुछ भी ले सकते हैं, business हो, प्रोडक्ट हो, सर्विसेज हो। आपको ये देखना होगा कि कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जो आपको Blue Ocean Strategy के अंतर्गत ला सकते हैं और आप तेजी से business को डेवलप कर सकते हैं। फ्रेंड्स, business से रिलेटेड यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr. amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।